सभी को नमस्कार। मैं सुनिता कुमारी, सहायक आचार्य हिंदी, राजकीय महिला महाविद्यालय झुंझुनू। पिछले वीडियो में हमने रांगेय राघव द्वारा लिखित कहानी गदल की विषय वस्तु के बारे में पढ़ा था। आज की वीडियो में हम रांगेय राघव द्वारा सर्जित गदल एक सशक्त एवं प्रभावशाली नारी पात्र है, जिसकी चारित्र की विशेषताओं के बारे में आज हम पढ़ेंगे, जो एक साहसी, स्पष्ट वक्ता, पतिपरायण, विवेकशील नारी है। गदल एक चरित्र प्रधान कहानी है। इसमें गुज्जर जाति की प्रौढ़ा स्त्री के चरित्र को अत्यंत ही प्रभावशाली ढंग से अभिव्यक्त किया गया है। गदल विधवा है और अपने उम्र से कम उम्र वाले नीची जाति के पुरुष के साथ पुनर्विवाह कर लेती है। वह किसी से दबकर नहीं रहती। उसका व्यक्तित्व इतना प्रभावशाली है कि उसका पति, देवर, जेठानी, देवरानी, पुत्र सभी उससे दबकर रहते हैं। गदल समाज के निम्न वर्ग की जाति की एक नारी की अप्रतिम ओजस्विता को प्रस्तुत करती है। पारिवारिक जीवन की एक छोटी सी घटना जिसके साथ अनेक प्रकार के संस्कार बंधे हुए हैं, गदल के जीवन में परिवर्तन ला देती है। यूँ तो गदल की उम्र काफ़ी है, किंतु पति की मृत्यु के बाद वह अपने वैधव्य के दिन अकेले नहीं काट पाती। वह अपेक्षा रखती है कि उसका देवर वैधव्य की स्थिति में उसका सहारा देगा, किंतु ऐसा नहीं होता। फलतः गदल जैसी स्वाभिमानी, साहसी, निर्भीक एवं श्रमशीला नारी को एक दूसरी जाति के युवा पुरुष मोनी के घर जाकर पत्नी के रूप में रहना पड़ता है। गदल का यह कदम यद्यपि उसके परिवार वालों के लिए दुख का कारण बन जाता है, किंतु वह इस बात की तनिक भी परवाह नहीं करती और न किसी को अपने मार्ग की रुकावट ही बनने देती है। वह विकट से विकट परिस्थितियों का धैर्य के साथ सामना करना जानती है। गदल जो है रांगेय राघव के द्वारा सर्जित एक सशक्त एवं प्रभावशाली नारी पात्र है। वह एक साहसी, स्पष्ट वक्ता, पतिपरायणा, विवेकशील एवं स्वतंत्र चेता, स्वाभिमानी स्त्री के रूप में उभर कर सामने आई है। उसमें सहृदयता भी कूट कूट कर भरी हुई है।
वह अपनी बिरादरी के प्रति वफादार है, किंतु साथ ही उसमें बदले और प्रतिशोध की भावना भी विद्यमान है। आज हम उनके चरित्र की प्रमुख विशेषताओं के बारे में पढ़ेंगे जो निम्न प्रकार है। जैसे गदल की प्रमुख विशेषता है कि दृढ़ निश्चयी है, स्पष्ट वक्ता है, साहसी एवं निर्भीक है, नेतृत्व क्षमता से युक्त है, मातृत्व प्रेम की भावना है, बदला लेने की भावना से युक्त है, क्रोधी स्वभाव है, कायरता से घृणा करने वाली है, हाजिर जवाब है, स्वाभिमानी है, बिरादरी से प्रेम करने वाली है और उसमें महानारी के लक्षण भी विद्यमान हैं। हम सबसे पहले उनके चरित्र की पहली विशेषता दृढ़ निश्चयी है वो, उसके बारे में पढ़ेंगे। गदल अनपढ़ भले ही हो, परंतु वह जो एक बार निर्णय ले लेती है उससे टस से मस नहीं होना जानती। डोडी की बात बुरी मानकर उसने उसका घर छोड़ने का मानस बना लिया है और वह किसी के रोकने से न रुकी। डोडी के मरने पर मोनी के रोकने पर भी वह न रुकी और अपनी इच्छा के अनुसार अपने पहले पति के घर लौट आई। डोडी के मरने पर उसने बड़ा कारज करने का निर्णय लिया तो कानून की बाधा की भी परवाह न कर उसने वह कारज करके ही दिखाया। वह इतने दृढ़ निश्चय वाली थी कि अपने निर्णय को पूरा करने के लिए उसे गोली चलानी पड़ी तो उसने गोली भी चलाई। मरना पड़ा तो वह अपने प्राणों का मोह भी उसने नहीं किया। ऐसी महिला जो अपने प्राणों की चिंता न रखती, उसके निर्णय में कोई भला कैसे विचलित हो सकता था। अब उसकी दूसरी विशेषता है स्पष्ट वक्ता। गदल है वो बिल्कुल स्पष्ट वक्ता है। न, वैसे नारी का स्वभाव संकोची होता है, लेकिन गदल जो है वो बिल्कुल स्पष्ट वक्ता है। उन्हें कहने के लिए प्रोत्साहित करो तो भी कुछ महिलाएँ मर्दों को जवाब देने की हिम्मत नहीं करती। इसके विपरीत गदल इस दृष्टि से विलक्षण महिला थी, वह किसी को नहीं बख्शती थी। उसने कहानी में निहाल, डोडी, मोनी, जिठानी, दरोगा किसी को खरी खरी सुनाए बिना नहीं छोड़ा, यानी उसने सबको खरी खोटी सुनाई। जब डोडी ने कहा कि तुझे शर्म नहीं आती गदल, तब गदल ने कहा था, क्यों शर्म क्यों आएगी? वह घिंघियाना नहीं जानती थी। वह तो ऐसे आदमी को मर्द ही नहीं मानती थी जो स्त्री के सामने घिंघियाता हो, नम्रता से पेश आता हो। उसने डोडी से कहा था, मर्द है, अरे कोई बेर से घिंघियाता है। उसके दूसरे पति ने गदल को बहुत बकबक करते देखकर कहा था कि बहुत बढ़ चढ़कर बातें मत थाक, समझ से घर में बहू बनकर रह। इस पर गदल ने कहा था, अरे तू तो जब पैदा भी नहीं हुआ था बालम, मुझे क्या सिखाता है तू। उसने दीवान को भी स्पष्ट बिना झिझक बातें कही थी। क्या बात है दीवान जी, वो कह रही है। पटेल से भी उसने इस तरह का उत्तर दिया था, दिन दहाड़े भैंस खोलकर लाई जाती है, मेरे ही मर्द पर कानून था। इस प्रकार उसे किसी को भी बहुत स्पष्ट खरी खोसी सुना देने का कोई हिचक, कोई डर नहीं है। यानी कि वो पटेल को उस टाइम ये कह देती है कि लोग दिन दहाड़े भैंस खोल कर ले जाते हैं और आप लोगों ने मेरे पति की मृत्यु के बाद जो कार्य किया जा रहा था उसमें आपने कानून लगा दिया। इसका मतलब वो किसी भी बात को कहने में हिचकिचाती नहीं है। अब है उसकी अगली विशेषता है कि वो एक साहसी एवं निर्भीक नारी है। गदल में हिम्मत है, वह मर्द की हिम्मत की ही प्रशंसा करती है। डोडी से कहती भी है वो, मुझमें हिम्मत ही कहाँ है देवर, मेरा नया मर्द है ना मर्द, इतनी सुन तो ले भला, मुझे लगता है तेरा भैया ही फिर मिल गया। यानी कि वो अपने नए पति मोनी की प्रशंसा करती है मुझे, कि मुझे ऐसा लग रहा है कि तेरे भैया मुझे वापस मिल गए। तू मर्द है, अरे कोई बैर से घिंगियाता है, बढ़कर जो तुझे मारता तो मैं समझती तू अपनापन मानता है। गदल बिल्कुल निर्भीक है, कोई भी कर्म क्यों न हो वह डरती नहीं है। अपनी शक्ति के बल पर ही वह देवर का विरोध कर मोनी के यहाँ गई है। यानी कि वह अपने देवर के घर को छोड़कर मोनी के यहाँ चली गई है, वो अपनी शक्ति के बल पर ही गई है। देवर का उसे भय नहीं लगा। बिरादरी के भोज के समय भी जब संगीनधारी पुलिस के नौजवान आ गए थे, उस समय भी गदल की निर्भीकता ने ही सारे कार्य को ठीक तरह से निपटाया, चाहे उसमें गदल के प्राण ही क्यों न चले गए। यानी कि वो हिम्मत और साहसी और निर्भीक नारी है। अब गदल में नेतृत्व करने की क्षमता भी विद्यमान है। सभी पात्रों की तुलना में गदल ही एक ऐसा पात्र है जो किसी का पिछलग्गू नहीं है। वह अपने लड़कों से, देवर से, दूसरे पति, जिठानी, पटेल, दीवान किसी के सामने हार नहीं मानती। वही सबको निरुत्तर करती चलती है। वह नेतृत्व की क्षमता रखती है। वह खारी गुजर परिवार की पत्नी होकर भी लोहरे गुजर मोनी के घर जा बैठती है, लेकिन उसका भी औचित्य सिद्ध कर देती है। वह दीवान को सहम जाने को मजबूर कर देती है। वह डोडी के मरने पर औरों के न चाहने पर भी बड़ा कारज, बड़ा मृत्यु भोज करती है।
पच्चीस व्यक्तियों से ज़्यादा का भोजन न करने का नियम होने पर भी वह रास्ता निकाल ही लेती है। दूसरा बड़ा भोज करने का रास्ता नहीं निकाल पाते, निर्णय नहीं ले पाते, तब गदल उसका प्रबंध करने की ज़िम्मेदारी भी अपने ऊपर ले लेती है। उसका निर्वाह भी कर के दिखाती है। वह मोनी के घर पर अपनी जिठानी की भी गुलामी स्वीकार नहीं करती और वह उसे स्पष्ट कह देती है। क्या कहती है? लो जिठानी, मेरी हुक्म नहीं चला मुझ पर, तेरे जैसी बेटियाँ हैं मेरी, देवर के नाते देवरानी हूँ, तेरी जुत्ती नहीं। वह पिछलगू बनकर गुलामी करना नहीं जानती। वह डोडी से कह देती है, ऐसे बांदी नहीं हूँ कि मेरी कुहनी बजे औरों की बिछिया छनके। डोडी के मरने पर कारज कैसे हो, ये कोई तय नहीं कर पा रहा था, परंतु गदल ने अपना निर्णय सुना दिया था, उसका प्रबंध मैं ही करूँगी। डोंग के लोग भी मान गए थे। गदल की निर्णय क्षमता, दिलेरी और साहस को गदल का ही बूता था। बेटे तो हार बैठे थे। अब हम उसकी अगली विशेषता पढ़ते हैं, मातृत्व प्रेम की भावना। गदल में मातृत्व प्रेम की भावना भी विद्यमान है और इस उदाहरण से हम सोच समझ सकते हैं। वह निहाल से बोलती है जब वो डोडी का कारज कर रही है, जब पुलिस आ जाती है, पुलिस की गोलियाँ चलती हैं, तब वो कहती है निहाल से, मेरी फिक्र छोड़, तुझे मेरी कोख की सौगंध है, नारायण को और बहू बच्चों को लेकर निकल जा पीछे से। तो इस पंक्ति से हमें पता चलता है कि उसमें मातृत्व प्रेम की भावना भी विद्यमान है। अगली विशेषता है बदला लेने की भावना। उसके मन में बदला लेने की भावना है। वह अपने पति मोनी से कहती है, देवर तो मेरा अगले जन्म भी रहेगा, वह नहीं मुझसे रुखाई दिखाता तो क्या ये पाँव कटे बिना उसे दिल्ली से बाहर निकाल सकते थे? उसने मुझसे मन फेरा, मैंने उससे, मैंने ऐसा बदला लिया है उससे। यानी कि उसमें बदला लेने की भावना विद्यमान थी और वो अपने देवर डोडी ने उसको नहीं अपनाया था, इसलिए वो उसका घर छोड़कर चली गई उसको नीचा दिखाने के लिए। अब उसकी अगली विशेषता है क्रोधी, यानी कि उसमें क्रोध की भावना भी विद्यमान है। स्वाभिमान को ठेस पहुँचते ही वह बिल्कुल क्रोधित हो जाती है। उसकी आँखों में आग सी जलने लगती है। जब निहाल उस पर हाथ उठाना चाहता है तो वह फुफकार कर कहती है, अरे तू हाथ उठा के तो देख, तेरी सींक कर बिलिया चलवा दूं, समझ रखियो, जान रखियो, हाँ तेरी आस रतु नहीं हूँ। अब उसकी अगली विशेषता है कायरता से घृणा करने वाली, यानी कि कायरता की भावना उसमें बिल्कुल भी विद्यमान नहीं है। वो कायरता से बिल्कुल घृणा करती है।
वह अपने देवर डोडी को उसकी कायरता के लिए ही उपालंब देती है और वो कह देती है इन पंक्तियों में देखो कि कायर भैया तेरा मरा, कारज किया बेटे ने, और फिर जब सब हो गया तब मुझे रख कर घर नहीं बसा सकता था। वह अपने देवर के कारज के समय भी अपने पुत्र निहाल को कायर कहकर डांटती है। तो इससे वो कह रही है कि उसके पति की मृत्यु होने के बाद तू इतना कायर था, तू मुझे अपना सकता था। अगली उसकी विशेषता है हाजिर जवाब। वो किसी भी काम का, किसी भी बात का हाजिर जवाब दे देती है। गदल गांव की अनपढ़ महिला है, फिर भी वो हाजिर जवाब हाजिर जवाब देने वाली है। उसे तर्कों में कोई हरा नहीं सकता। दूसरे पति मोनी के घर पर गदल की जिठानी दुल्ली उस पर रोब दिखाना चाहती है। जब वो अपना दूसरी शादी करके मोनी के घर चली जाती है तो उसकी जिठानी वहाँ उस पर रोब दिखाना चाहती है। मोनी ने भी जिठानी की बात का समर्थन किया, तब गदल ने उन दोनों को अपने तर्कों से निरुत्तर कर दिया। उससे घर छोड़कर जाने के कारण पूछे जाने पर उसने डोडी को भी तर्क दे देकर निरुत्तर कर दिया था। उसने कहा था कि अब मेरा यहाँ कौन है, जब महिला ही नहीं, जब मालिक ही नहीं रहा तो काहे को हड़कंप उठाऊं। यानी कि वो डोडी को बता रही है कि मेरे पति ख़त्म हो गए, आपने मुझे अपनाया नहीं, तो कह रही है कि जब मेरा मालिक ही नहीं रहा तो मैं काहे को हड़कंप उठाऊं। डोडी ने माया ममता रखने की बात कही तो गदल ने उसे उत्तर दिया था, देवर तेरी कहाँ चली गई थी जो तूने फिर ब्याह नहीं किया। गदल से ब्याह न करने के बारे में डोडी ने तर्क दिया। तब गदल ने कहा, अरे चल रहने दे, भैया का बड़ा ख्याल रहा तुझे, तू ही था कारज में उससे उनके क्या। गदल ने अपनी जिठानी से भी कह दिया था, चाकरी करूंगी तो अपने मर्द की, नहीं तो विदना मेरे ठेंगे पर, समझी तू, बीच में बोलने वाली कौन है। उसके दूसरे पति मोनी ने गदल से कहा था कि घर में बहू बनकर रह। तब गदल ने मोनी को, को तर्क दिया था, अरे तब तू तो तब पैदा ही भी नहीं हुआ था बालम, मुझे क्या सिखाता है तो। इस प्रकार गदल ने बात करने वाले पात्रों को खूब तर्क दिए। मोनी ने गदल से कहा था कि डोडी अब तेरा देवर नहीं है। इस प्रकार गदल ने मोनी से कहा था। फिर गदल मोनी को बोलती है, देवर तो मेरा अगले जन्म में भी रहेगा, वही मुझसे रुखाई न दिखाता तो क्या ये पांव कटे बिना उस देहली से बाहर निकल सकते थे। उसने मुझसे मुंह फेरा, मैंने उससे। गदल द्वारा दूसरा पति बनाने बनाए जाने पर गदल ने डोडी को घर छोड़ने का विश्वसनीय तर्क दिया था। पटेल ने गदल से कहा कि तूने जो दूसरा पति बनाया है वह पति बनाने में तूने अपने बेटे बेटियों की भी उम्र न देखी। तब गदल बिल्कुल हाजिर जवाब देती है और वो कहती है, तर्क दिया, उम्र देखती कि इज्जत ये कहो।
अब हम उसकी अगली विशेषता पढ़ेंगे, स्वाभिमानी। गदल जो है वो स्वाभिमानी महिला है, वह गुलामी नहीं चाहती। गुलामी में उसके स्वाभिमान को ठेस लगती है, इसलिए वह अपनी बहुओं के आंखें, बहुओं को आंखें तरेरती देखकर अपने देवर से कहती है कि तेरी कुहनी छनके और किसी की बिछिया छनके, वह मुझे पसंद नहीं है। अपने दूसरे पति मोनी के घर पर भी वह दुल्लों से दबती नहीं है, उससे भी इसी तरह की बात कह देती है। बिरादरी से प्रेम करने वाली। गदल में बिरादरी से प्रेम करने की भावना विद्यमान है। बिरादरी को वह चाहती है और बिरादरी के कारज को वो विशेष महत्व देती है। सरकार के कानून कानून से बढ़कर वह बिरादरी के नियमों को मानती है। और अब उनके, उनकी अंतिम विशेषता है कि उसमें महानारी के लक्षण विद्यमान हैं और इस उदाहरण के द्वारा हम समझ सकते हैं कि उसमें किस तरह से महानारी के लक्षण विद्यमान हैं। वो कहती है कि महानारी के लक्षण उसमें स्पष्ट दिखते हैं। वो कहती है, वह पहले से ही कहती है, जब छोटी थी तभी देवर लठ बांध मेरे खसम के साथ आया था, इसी के हाथ देखती रह गई थी। मैं तो सोचा था मर्द है, इसी की छत्र छाया में जी लूँगी। बताओ पटेल, वही जब मेरे आदमी के मरने के बाद मुझे न रख सका तो मैं क्या करती। अरे मैं न रही तो इनसे क्या हुआ, दो दिन में काका उठ गया न, इनके सहारे मैं रहती तो क्या होता। इस प्रकार ये स्वयं सिद्ध है कि गदल का चरित्र विलक्षण एवं लोकोत्तर है और सही अर्थों में महानारी है, जिसकी समानता सामान्य मनुष्यों में भी उपलब्ध नहीं होती है। इस प्रकार आज हमने गदल के चरित्र की विशेषताओं को पढ़ लिया है।